Hello, let us do question number 25. Question number 25 क्या कह रहा है? A galvanometer having a resistance of 10 ohm is shunted by 1 ohm. तो galvanometer है हमारे पास एक, इसका रेजिस्टेंस हमको गिवन है 10 ओम का, इसको शंट कर दिया। शंट करने का मतलब क्या होता है कि इसके पैरेलल में एक वायर लगा दी, ठीक है ना। और शंट का मतलब ये भी होता है कि जो रेजिस्टेंस होता है शंट रेजिस्टेंस, वो वेरी लो होता है, उसकी वैल्यू बहुत कम होती है। तो आप क्या कर रहे हो, उसको शंट कर रहे हो एक वायर से जिसका रेजिस्टेंस है 1 ओम का। ये क्वेश्चन में गिवन है। आगे क्वेश्चन कह रहा है the total current is 2 ampere. तो इस पूरे सर्किट में जो करंट जा रहा है वो 2 एम्पियर का करंट जा रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट बोल रहा है then which part of the total current passing through the shunt. तो शंट में से कितना करंट जाएगा? वेरी सिंपल, ये बात तो आपको समझ में आ गई कि जो galvanometer है और ये जो आपने रेजिस्टेंस लगा रखा है, ये दोनों पैरेलल में लगा रखे हैं आपने। तो अगर टोटल करंट की वैल्यू मेरे को गिवन है, <coughs> सॉरी, टोटल करंट अगर मेरा 2 एम्पियर्स का है, तो मैं मान लेता हूँ कि आईजी अमाउंट का करंट galvanometer से जा रहा है। तो अगर आईजी अमाउंट का करंट galvanometer से जाएगा तो बचा हुआ करंट शंट से जाएगा। तो टोटल करंट है 2 एम्पियर, 2 एम्पियर में से कुछ पार्ट यहाँ चला गया, सपोज यहाँ पे आईजी गया। अगर यहाँ पे आईजी करंट गया तो यहाँ पे कितना जाएगा, 2 माइनस आईजी, है ना। 2 क्या है, टोटल करंट है, राइट। तो ये दोनों पैरेलल में लगे हैं। पैरेलल में क्या होता है, इसके अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वही वोल्टेज इसके अक्रॉस होगा, पोटेंशियल। तो इसके अक्रॉस कितना वोल्टेज आएगा, I R, तो आई जी इंटू जी, क्योंकि इसका रेजिस्टेंस हमने जी माना है। और इसके, इसके अक्रॉस कितना वोल्टेज आएगा, I minus I G, that is I total current तो यहाँ पे आई माइनस आई जी है, इंटू इसका रेजिस्टेंस जो कि 1 ओम है। जी की वैल्यू हमको 10 गिवन है क्वेश्चन में, तो 10 सब्सटीट्यूट करा, आई की जगह 2 पुट किया, आई जी मालूम नहीं है हमको, ठीक है, और यहाँ पे 1 सब्सटीट्यूट कर दिया। अब हम सॉल्व करेंगे इसको आई जी के लिए, तो ये हो जाएगा I G into ten equals to two minus I G into one. तो यहाँ पे हो जाएगा टेन आई जी, ये हो गया वन आई जी, है ना, तो 1 से मल्टीप्लाई करने पे यही आ जाएगा। तो ten I G equals to two minus I G, इसको यहाँ ले जाएँगे तो हो जाएगा eleven I G equals to two, तो आई जी कितना आ जाएगा टू बाई इलेवन एम्पियर। अपन को निकालना है इसमें से कितना करंट पास होगा, तो इसमें से पास होगा आई माइनस आई जी। तो आई कितना है अपने पास, आई टोटल करंट है 2 एम्पियर, तो 2 में से टू बाई इलेवन हटा देंगे तो ट्वेंटी बाई इलेवन एम्पियर अपना आंसर आ जाएगा। Thank you.